मैं आपको बहुत ही टेस्टी स्नैक्स बनाना बता रही हूँ। इसके लिए आप दो कटोरी मक्के के आटे लें और उसमें आप थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी चीनी डालें और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दें। आटे में नमक चीनी को अच्छे से मिक्स कर दें और उसके बाद आप उसे गर्म पानी से, माने हल्का गर्म पानी से जितने की हाथ आपके बर्दाश्त कर सके उतना पानी ले और इससे अच्छा सा एक डो रेडी कर ले। थोड़ा सॉफ्ट सा डो बनाए ताकि आ, जो आपका ये है मक्के का आटा वो तुरंत पानी सोख लेता है, इसलिए इसमें थोड़ा सा सॉफ्ट ही डो बना के आप इसके रखें। दो मिनट आप उसे ढक के रखें, तब तक इधर आप मसाले रेडी करें, जिसके लिए मैंने काला नमक, थोड़ा सा भुना पीसा जीरा, चाट मसाला, चिली फ्लेक्स, थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ा सा मैं इसमें मेथी सूखी वाली और थोड़ा सा मैं इसमें हाफ चम्मच गरम मसाला डाल रही हूँ। इन सभी चीज़ों को मिक्स कर दे। उसके बाद आधा चम्मच इसमें चाट मसाला और थोड़ा सा पीसा हुआ चीनी आप इसमें ऐड करें। ये चटपटी बनी हुई स्नैक्स आपके बहुत ही टेस्टी है। इधर मैंने पतली वाली सौंफ ली है और उसे मैं इस तरह से अच्छी तरह से कूट लूँगी। मतलब बहुत बारीक नहीं करना है, पर थोड़ा इसे अच्छे से पीस ले और उसके बाद आप इसे भी इसमें डाल दें। गर्मियों के मौसम में सौंफ पेट के लिए बहुत ही अच्छी होती है। ये आपके इस तास, इसकी जो तासीर होती है वो थोड़ी ठंडी होती है, इसलिए लोग गर्मियों में सौंफ का सेवन ज़्यादा करते हैं। तो अब इस तरह से इसको बनाएं। ये देखिए मैंने मक्के के आटे ले लिए, उसके लोई बना ले और उसे आप इस तरह से तेल लगाते हुए बेल ले, उसकी एक मोटी रोटी बना ले। बहुत पतली ना बनाए, इतनी मोटी रोटियां आप इसकी बना ले। और जो मसाले आपने बना के रखे थे ना, उसे इसके ऊपर अच्छे से स्प्रिंकल कर ले और उसे अच्छे से चारों तरफ लगा ले। और इसे इस तरह से धीरे-धीरे आप इसे फोल्ड करें। इस तरह से आप इसे फोल्ड कर ले और फोल्ड करने के बाद आप इसे इस तरह से दबाते हुए रोल करें और एक साइड में इसके पानी लगा के तभी रोल करें ताकि ये अच्छे से चिपक जाए। और उसके बाद आप एक जो हमारा बर्तन है उसमें मैंने ऑयल लगाया है। कढ़ाई में मैंने थोड़ी सी पानी डाली है, स्टैंड डाला और उसके बाद वो बना के इसे रख दिया। मैंने आपको दिखाना भूल गई थी कि जब आप मसाले लगाए उसके ऊपर आप थोड़ा सा तेल से टैप कर दें ताकि वो अच्छी तरह से उसमें चिपक जाए। आप तेल नहीं लगाना चाहती तो हल्का हाथ में गीला करके उसे अच्छी तरह से उसे टैप कर दे ताकि वो ईज़िली जो हमारे आटे में मिक्स हो जाए। वो जब आप तले तो उसका जो पाउडर है मसाले का वो तेल में ना जाए। इधर देखिए रोल मैंने बना के रख दिया। अब इसे 10 मिनट तक इसी तरह हीट में पकने दूँगी। इसके बाद आप स्टिक लगा के देख ले, ये थोड़ा सा और बचा है, दो तीन मिनट और इसे मैं पका लूँगी। ये देखिए मेरा ठंडा हो जाने के बाद ये कितना अच्छा आपका रोल बिल्कुल रेडी हो गया। इस तरह से आप इसे बीच में कट कीजिए और देखिए ये इस तरह से आपको दिखेंगे। इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लें आप इसे। ये बिल्कुल भाकरवड़ी की तरह ही दिखेंगे और इस उसी तरह से आप इसे अब तल लें। धीरे-धीरे तेल में डालते हुए इसे अच्छी तरह से आप तल लें। ध्यान देने वाली बात सिर्फ ये है कि जब आप इसे रोल करें तो उसके एक साइड में थोड़ा पानी लगा लें और उसे अच्छी तरह से रोल करके चिपका लें। दूसरी बात है, इसे कट करें और इसे कट करके आप डीप फ्राई कर लें और इसे फिर आप महीनों रख के खा सकती हैं। जैसे अभी बाकी स्नैक्स जो है वो आप खाती हैं, उसी तरह से इसे भी आप इसी तरह से खा सकती हैं। मैं आशा करती हूँ आप लोगों को ये भी रेसिपी हमारी पसंद आएगी। मैं आप लोगों के लिए बिल्कुल नई रेसिपी ला, लाने की कोशिश करती हूँ जो कि बिल्कुल डिफरेंट हो और आप लोगों को पसंद आए। धन्यवाद।